नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Niidhi kitchen lifestyle channel पे। दोस्तों कैसे हैं आप सब, एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। पास ही दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, उसे दबाना ना भूलिएगा ताकि मेरे आने वाले videos की नोटिफिकेशन आप तक आती रहेगी। गाइज आज जो मैं सफ़ेद बालों को ब्लैक बनाने का जो रेमेडी आपके साथ शेयर कर रही हूँ ना, ये बिल्कुल हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट वर्क करती ही करती है। बहुत ही नेचुरल तरीका है, बहुत ही ईजी रेमेडी है। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना बातें बनाए, जल्दी से फटाक से। सबसे पहले हमें ले लेना है एक आयरन वेसल। इस वेसल में मैं ऐड कर दी हूँ एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच कलौंजी, साथ ही साथ मैं यहाँ पे ऐड कर दूंगी आठ से दस काली मिर्च, अक्खा काली मिर्च मैं यहाँ पे ऐड करूँगी। गाइस ये सब हमारे बालों के लिए बिल्कुल वरदान है। और मैं एक चम्मच यहाँ पे चाय की पत्ती ऐड कर दूंगी। सारे इंग्रेडिएंट्स आपके किचन में ही अवेलेबल हैं। तो अब मैं गैस का फ्लेम ऑन कर दूंगी। इन सबको रोस्ट करना है हमें डेढ़ से दो मिनट के लिए, ताकि ये बिल्कुल अच्छी तरह से रोस्ट हो जाए। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है, इसे आपने धीमे आंच पे रोस्ट करना है। इस सारे इंग्रेडिएंट को हमें जलाना नहीं है, जलाने से इन सब की गुडनेस चली जाएगी। तो इन्हें बिल्कुल लो फ्लेम पे आपने रोस्ट करना है। बहुत ही कम समय में ये रोस्ट हो जाती है। तो इसे फटाफट हम रोस्ट कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये रोस्ट हो चुका है। अब इस स्टेज पे मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी और इसे कंटिन्यूअस मैं स्टर करते रहूँगी, चलाते रहूँगी ताकि यह जले नहीं। अभी कढ़ाई जो है हमारा बहुत ही ज़्यादा गर्म है। तो गाइस मैं आपको यही बताऊंगी कि आप जब भी कोई भी हेयर रिलेटेड अगर आप रेमेडी बना रहे हैं तो आप आयरन वेसल ही यूज़ करें, क्योंकि आयरन वेसल का जो प्रॉपर्टीज़ रहता है ना आयरन का, वो सारे इस रेमेडी में उतर के आता है और जो कि बहुत ही अच्छा हेल्प करता है हमारे बालों को ब्लैक बनाने में। तो अब इसे मैं ग्राइंड कर लूँगी और पाउडर फॉर्म में बना लूँगी। रूम टेम्परेचर हो जाने के बाद मैं इसे ग्राइंड करूँगी और बिल्कुल पाउडर फॉर्म में इसे बना लूँगी। ऐसे करने से ना, इसे रोस्ट करके हम जब इसे पाउडर फॉर्म में बनाएंगे ना तो ये बहुत ही जल्दी ग्राइंड हो जाती है और पाउडर फॉर्म में रेडी हो जाती है। तो गाइस बस अभी कढ़ाई बहुत गर्म था इसलिए मैं इसे कंटिन्यूअस चला रही थी। गाइस इसमें जो भी मैं इंग्रेडिएंट ऐड करूँगी ना बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ईजिली आपको अवेलेबल होगी, लेकिन ये जो रेमेडी है ये बहुत ही कारगर है। मैं खुद अप्लाई की हुई हूँ, मेरे घर में बहुत सारे लोग अप्लाई कर चुके हैं, तो इसकी श्योरिटी तो मैं आपको दूंगी ही दूंगी। बहुत ही अच्छा रेमेडी है ये। तो चलिए अब इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं और आगे का प्रोसीजर स्टार्ट कर लेते हैं।
तो गाइस ये देखिए, ये बिल्कुल पाउडर फॉर्म में हो चुका है। इस तरह से आप बना के किसी भी कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। सेम वेसल लेना है, सेम आयरन वेसल हमें लेना है। अब यहाँ पे मैं ऐड कर दूंगी एक से डेढ़ ग्लास पानी। तो मैं यहाँ पे डेढ़ ग्लास पानी ऐड कर दी हूँ। अब मैं इसमें एक एक करके इंग्रेडिएंट ऐड करूँगी। तो सबसे पहले जो पाउडर हमने बनाया है, कलौंजी, मेथी दाना, चाय पत्ती और काली मिर्च से, वो पाउडर मैं यहाँ पे ऐड कर दी हूँ। तो दो चम्मच मैं वो पाउडर यहाँ पे ऐड कर दूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे ऐड करूँगी आंवला पाउडर। आंवला पाउडर आप सबको पता है कि बहुत ही हेल्पफुल होता है हमारे बालों को ब्लैक बनाने में। आंवला का सीज़न चल रहा है गाइस, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा आंवला यूज़ करें, बहुत ही हेल्पफुल होता है ये हमारे बालों को ग्रोथ में भी और साथ ही साथ हमारे बाल को ब्लैक बनाने में। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच आंवला पाउडर ऐड कर दी हूँ। आपको जितना ये बनाना है अपने हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। थर्ड मैं यहाँ पे ऐड करने वाली हूँ हीना पाउडर। तो गाइस मैं ये भी दो चम्मच यहाँ पे ऐड कर दी हूँ। आप किसी भी अच्छे ब्रांड का हीना पाउडर यूज़ करें। अब मैं यहाँ पे ऐड करूँगी एक चम्मच भृंगराज पाउडर। अगर आपके पास अवेलेबल है ना तो आप ज़रूर डालिए, बहुत ही अच्छा होता है हमारे हेयर्स के लिए। तो मैं यहाँ पे एक चम्मच भृंगराज पाउडर ऐड कर दूँगी। गाइस उसके बाद मैं इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी। गैस का फ्लेम ऑन कर दी हूँ। बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें इसे कुक करना है। हमें कोई भी हड़बड़ी में ये काम नहीं करना है, नहीं तो ये बिल्कुल जल जाएगा और वो जला हुआ हमें नहीं चाहिए। हमें सारा गुडनेस चाहिए जो कि हमारे बालों को बहुत ही अच्छा सा एक ब्लैक कलर दे, शाइनिंग दे, ग्रोथ के लिए हेल्प करे। तो ये देखिए बिल्कुल इस तरह से इसे कुक होने दे लो फ्लेम पे। और लास्टली मैं आपको बता दूं कि मैं एक ऐसा इंग्रेडिएंट यहाँ पे चुटकी भर ऐड करने वाली हूँ जो कि बहुत ज़्यादा रामबाण का काम करता है हमारे बालों के लिए, वो है फिटकिरी। जी हाँ दोस्तों, आप फिटकिरी ज़रूर ऐड करें। अगर आपके पास नहीं है तो आप मार्केट से ला के वो ऐड करें, बहुत हेल्पफुल होता है ये हमारे बालों के लिए। तो मैं यहाँ पे बस पिंच ऑफ फिटकिरी ऐड करूँगी। इसे मैं अच्छे से दरदरा पहले कूट ली थी, फिर मिक्सी में ग्राइंड करके रख ली हूँ। तो ये बिल्कुल पाउडर फॉर्म में हो गया है। अब इसे हमें कुक करना है एटलीस्ट चार से पाँच मिनट के लिए, ताकि ये बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाए इसके अंदर और थोड़ा सा ये थिक भी हो जाए। तो गाइज इसे आप स्टर करते रहें और बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे आपको करना है, बहुत हड़बड़ी में इसे नहीं करना है। तो ये देखिए ये काफ़ी थिक भी हो गया है और कलर भी काफ़ी अच्छा सा आ गया है। तो इस स्टेज पे फिर मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी और इसे रूम टेम्परेचर तक आने के लिए इसे रख दूंगी। हमें इसे रात भर नहीं रखना है।
बस ये ठंडा हो जाएगा, उसके बाद इसे हम अप्लाई करेंगे। तो ठंडा हो जाने के बाद ये देखिए ये थिक भी हो चुका है। तो गाइस मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए कितना ब्लैक है ये कलर, और ऐसे ही ब्लैक कलर ये हमारे हेयर्स पे भी आता है। तो गाइस आपने जब भी ये लगाना है, आपके बाल अच्छी तरह से वॉश किए हुए होने चाहिए, तेल लगा हुआ नहीं होना चाहिए। और आप अपने हाथों से भी इसे लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप चाहें तो ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे आधे से पौन घंटे के लिए अपने बालों पे लगे रहने दें। उसके बाद आप अच्छी तरह से इसे पानी से वॉश कर लें, फिर रात में मसाज कर लें तेल से और नेक्स्ट डे शैम्पू करें। आप ये काम वीक में एक बार ज़रूर करें, आपके बाल बिल्कुल जड़ से ब्लैक आएगी। Thank you.